नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिवांगी सिंह और वक्त हो गया है AFC Today के खास बुलेटिन का, जिसमें हम आपको देश विदेश की बड़ी खबरों से रूबरू करवाएंगे। कोरोना संक्रमण के बीच अच्छी खबर, अधिक जनसंख्या होने के बाद भी यूपी में कोरोना से मौत का आंकड़ा दो प्रतिशत से भी कम। भारत में कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या पहुंची छियालीस हजार चार सौ तैंतीस, जिसमें से कुल पंद्रह सौ अड़सठ लोग अब तक अपनी जान गंवा चुके हैं। दिल्ली सरकार ने शराब के शौकीनों को दिया बड़ा झटका, बढ़ाया पचहत्तर प्रतिशत स्पेशल कोरोना टैक्स। दिल्ली के बाद आंध्र प्रदेश में भी महंगी हुई शराब, पचहत्तर प्रतिशत तक बढ़े दाम। भारत में कोरोना ने तोड़ा अब तक का रिकॉर्ड, पिछले 24 घंटों में अधिकतम एक सौ पंचानवे की मौत, उनतालीस सौ नए मामले। अब विदेश में फंसे भारतीयों को लाने की तैयारी, तेरह देशों में चौदह हजार आठ सौ लोगों के लिए शुरू होंगे चौसठ विशेष उड़ानें। जम्मू कश्मीर के बड़गाम में आतंकियों ने ग्रेनेड से किया हमला, एक सीआरपीएफ जवान समेत चार नागरिक घायल। छात्रों का इंतजार हुआ खत्म, 18 से 23 जुलाई होंगे जेईई मेंस, तो 26 जुलाई को होंगी नीट की परीक्षाएं। 15 अगस्त को कोरोना वॉरियर्स को करमवीर सम्मान देगी सरकार, उनके परिजनों की मदद के लिए पुलिस मुख्यालय में अलग से बनाई जाएगी हेल्प डेस्क। अब उत्तर प्रदेश में आने और जाने के लिए करना होगा रजिस्ट्रेशन, योगी सरकार ने शुरू किया पोर्टल। जो लोग दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं या फिर उत्तर प्रदेश से अपने राज्यों में जाना चाहते हैं, वो जन सुनवाई पोर्टल के जरिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस पोर्टल की रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। अभी की खबर में इतना ही, आगे की खबरों के लिए बने रहे AFC Today News के साथ।